सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और दबाईए इस बेल आइकोन को लेटेश्ट वीडियो सबसे पहले पाने के लिए हेलो वीवर्स बहुत बहुत स्वागत हैं आप सभी का मेरी यूटुब चैनल घरेलूशिक छपर आज मैं आप लोगों के लिए स्किन से रिलेटेट वीडियो लाई हूँ यानि कि आपके स्किन पे अगर कहीं खुजली हो गया है दाग धब्बे हो गया है या मच्छड के काटने से काला निशान पड़ गया है या किसी भी प्रकार के खुजली हो एलर्जी हो उनको ठीक करने के लिए एक ऐसा औयल बना कर दिखाऻूंगी जो विलकुल ही घरेलो उपचार से बना हो है और बिल्कुल ही कार गर दावा है फ्रेंस हमारे स्किन की जब सफाईन नहीं होती है तो वहां पर खुजली हो जाना आम सी बाथ है कई बार किसी तरह के एलर्जी के वज़े से खुजली वाले इस्थान पे तो वहां पर काला निसान भी छोड़ जाते हैं लेकिन आज मैं जो ऑईल आपको बना कर दिखाऊंगी बिल्कुल घर में देशी तरीके से आयुरवेदिक उपचार से बनाओंगी अगर उस ऑईल को अगर आप अपने खुजली वाले जगब पर लगाते हैं तो उस स्थान ना तो किसी भी प्रकार का काला धबा निशान चोड़ेगा और बिल्कुल ही आपके खुजली को जड़ से खत्म भी करेगा जिहां फ्रेंस यह बिल्कुल आयुरवेदिक तरीके से बना है तो चलिए मैं आपको यह आईल बना कर दिखाती हूं ज परिक इलाज में उपयोगी भी रहा है नीम के बता है की एक नेम और सोहुएं के बराबर होता है यानomet इक नीम साफ पीर को सब्सक्राभर ब compliro के बार्बर ने ने तो उसमेँ आपके नीम की पतीयों को तोड़कर डालने है इस सब्सक्राइब और दोड़कर नीम की पतियों आज में अच्छे से इसमें पकाए। आज को ज़्यादा नहीं करना है नहीं तो नीम की पत्तिय तूरंग जल जाएगी और इससका जो रस है वो तेल में अच्छे से सामिन नहीं हो पाएगा तो आप उसके लिए धीमी आज में नीम की पत्यों को सर्शो के तेल में अच्छे से पकाए इस तरीके से आपकी जो नीम की पत्या है वो करीबं तीन से चार मिनट में अच्छे से पक जाएगी यह देखिए इस तरीके से नीम की पत्तियां जब काली पड़ जाए तो आप इनको छान लीजिए इस तरीके से यह देखिए फ्रेंज यह आईल जो है वो के वादो दो सी तीन मिनट में आपका बनकर रेडी हो जाएगा ज्यादा कुछ करने की जरुरत नहीं है यह बिल्कुल घरेलू और बिल्कुल सड़तिया इलाज है आपके खुजली के लिए फिर आपके हाथ पैर में जहां पर भी खुजली है वहां पर आप इस ओयल को अच्छे से एक से दो मिनट तक मालिश करें इस ओयल को आप रोजाना नहने के बाद जरूर लगाए इससे आपके सरीर में जहां भी खुजली की समस्या है वो जड़ से खतम हो जाएगी नहने के बाद अब इस ओयल को रोज लगाया इससे आपके सरीर में कोई शाइड डिफेक्ट नहीं होगा और जहां भी आपके दाद एवं खुजली है वो बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा इसका बहुत सारे पानिस में थोड़े गरम पानि का निमनद thé को is cuarto पॉइल कर लिए ऊसको गरम कर ले और उसे नहने माले पानी में मिला दे अब इस पानी है इस प्रकार लोज़रों करने से कम से कम्स canyon साब थक गया तो निम की पत्यों को खजुत हम करने के लिए अगर बढलने को सभाण करने द्सक्राइब विज तना विप सकी तो वह गुर्लंग मेरा वीडियो जारा यह यह मेरा वीडियोगाया शैयर आपको को शिश्क्राइब करें और साथ में जो बेल आइकॉन का बटन जे उसको जरूर प्रेश करें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अप्रोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए मिलते हैं अगले वीडियो में फ्रेंज तब तक के लिए नमस् करेंदगो gemaakt छोडर एक ईनिया पाइब करेंगो के लिए खुषच जया र मातार हो जे पहले वीडियो करें तक सकंब हैं और सुषण को जां एकुब हो जाए मेंा आपारी सवाइब फाइब कर साथ में तुषण